हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि Play Store Ka Data Clear Kaise Karen, यानी स्टोरेज क्लियर कैसे करें। यह हमको तब करना होता है जब हमारे Play Store में कोई दिक्कत आ जाती है, कोई एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं होता, या हमको अपनी वजह से भी करना होता है। तो कैसे करते हैं, आइए सीखते हैं। इसके लिए दो तरीके हैं। तो सबसे पहला तरीका है, आप Play Store पर लॉन्ग प्रेस करिए, यानी इसे दबाए रखिए थोड़ी देर तक, आपको मिलेगा ऐप इन्फो या आपको मिलेगा ये वाला निशान, इस पर टच करिए और आप Play Store की सेटिंग में पहुंच जाओगे और ये पेज आपके पास आ जाएगा। ये तरीका तो एक हो गया यहाँ से पेज पे आने का। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका इसी पेज पे आने के लिए। आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। अपने फ़ोन में सेटिंग्स खोलिए, नीचे आइए, आपको मिलेगा ऐप्स। ऐप्स वाले ऑप्शन पे टच करिए, नीचे की तरफ आइए, आपको यहाँ पे मिलेगा गूगल Play Store. तो यहाँ पे गूगल Play Store नाम से मिलेगा, Play Store नाम से नहीं मिलेगा। तो गूगल Play Store सर्च करिए, नीचे की तरफ होगा, मैं चेक करता हूँ तो ये रहा। तो गूगल Play Store पे हम टच करते हैं, यहाँ पे आपको मिलेगा स्टोरेज। तो स्टोरेज ऑप्शन पे टच करिए, ये रहा स्टोरेज, इस पे जाइए और आपको मिलेगा क्लियर डेटा। और अगर आपके पास वीवो का लेटेस्ट फ़ोन है या कोई और फ़ोन है तो उसमें आपको मिलेगा ऊपर की तरफ क्लियर स्टोरेज। तो आपको क्लियर डेटा करना है और ओके कर देना है और आपका Play Store Ka Data डिलीट हो जाएगा। और इसमें कोई फ़ोटो, वीडियो या किसी भी तरह की फ़ाइल डिलीट नहीं होती है, पर अगर आपने Play Store पे कोई लॉक लगा रखा है तो वो हट जाएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।